यदि a माइनस दो आई बराबर है आव्यूह माइनस एक माइनस दो तीन दो एक माइनस एक तीन एक ज़ीरो हो तो ए ए टी ज्ञात कीजिए, जहां आई तीन इंटू तीन क्रम का इकाई आव्यूह है। ए टी हम जानते हैं, ए ऊपर टी, तो इसका अभिप्राय परिवर्त Matrix ट्रांसपोज Matrix से होता है। तो यहाँ हमें a माइनस दो आई, जहाँ आई जो है वो तीन इंटू तीन क्रम का आइडेंटिटी Matrix है, इकाई आव्यूह है, वो हमें एक आव्यूह के बराबर दिया गया है। तो यहाँ हम हमें दिया है a माइनस दो आई बराबर है एक आव्यूह जिसमें अवयव हैं माइनस एक माइनस दो तीन दो एक माइनस एक माइनस तीन एक ज़ीरो। तो यहाँ यदि हम माइनस दो आई को दूसरे पक्ष में ले जाएं तो हम जानते हैं कि आई जो तीन इंटू तीन के क्रम का होगा वो क्या होता है, उसमें एक ज़ीरो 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 एक ज़ीरो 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 एक होगा। तो ए बराबर इससे हो गया ए बराबर आव्यूह जो हमें प्राप्त है माइनस एक माइनस दो तीन दो एक माइनस एक माइनस तीन एक ज़ीरो प्लस दो इंटू आई, दो आई को हम जो राइट हैंड साइड में ले आए हैं वो धनात्मक हो जाएगा, प्लस का हो जाएगा, और आई हम जानते हैं आई होता है एक ज़ीरो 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 एक ज़ीरो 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 एक। यह हमारे तीन इंटू तीन के क्रम का इकाई आव्यूह होता है। अब हम इसे कैलकुलेट करते हैं तो दो जो है वो हम देखते हैं कि प्रत्येक अवयव से गुणा होगा, अर्थात हमारा ए हो गया, ए बराबर दो से हमने गुणा कर दिया तो क्या हो गया, दो ज़ीरो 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 दो ज़ीरो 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 दो। ये हमारा दूसरा आव्यूह हो गया। पहले आव्यूह को हमने एज इट इज लिख लिया, ऐसा का ऐसा ही उतार लिया। अब हम कैलकुलेट करते हैं तो ए हम योग करने से क्या प्राप्त करते हैं, माइनस एक प्लस दो अर्थात एक, माइनस दो प्लस ज़ीरो अर्थात माइनस दो, तीन प्लस ज़ीरो अर्थात तीन। और इसी प्रकार अन्य अवयवों का किया तो दो प्लस ज़ीरो दो हो गया, एक प्लस दो अर्थात तीन मिल गया, माइनस एक प्लस ज़ीरो अर्थात माइनस एक, माइनस तीन प्लस ज़ीरो अर्थात माइनस तीन, एक प्लस ज़ीरो अर्थात एक और ज़ीरो प्लस दो अर्थात दो। हमने दोनों आव्यूह के संगत अवयवों का योग कर दिया और आव्यूह ए हमने प्राप्त कर लिया। अब हम ए टी ज्ञात करते हैं। तो हमारा आव्यूह ए के लिए ए टी किस प्रकार से ज्ञात करेंगे हम? हम ए टी ज्ञात करते हैं। हमारी पहली पंक्ति ए में है एक माइनस दो तीन, उसे हमने पहला स्तंभ बना दिया ए टी का एक माइनस दो तीन। दूसरी पंक्ति हमारी है दो तीन माइनस एक, ये हमारा दूसरा स्तंभ हो गया दो तीन माइनस एक। और तीसरी पंक्ति हमारी है माइनस तीन एक दो, ये हमारा तीसरा स्तंभ हो गया माइनस तीन एक दो। तो इस प्रकार हमने आव्यूह ए के लिए परिवर्त आव्यूह ए टी ट्रांसपोज Matrix प्राप्त कर लिया। अब हम ए टी ज्ञात कर चुके हैं तो हम ए इंटू ए टी ज्ञात करेंगे, जैसा हम जो हमको प्रश्न में पूछा गया है। तो ए इंटू ए टी अर्थात आव्यूह ए इंटू आव्यूह ए टी। अब ए टी हम ज्ञात कर चुके हैं, ए हमें हमें हमने ज्ञात कर लिया है, ज्ञात कर लिया है। तो हम पहली पंक्ति के जो आव्यूह ए के अवयव हैं उनको ए टी के दूसरे आव्यूह के पहले स्तंभ के संगत अवयवों से गुणा करते हैं और इस प्रकार हम ए इंटू ए टी का पहला अवयव ज्ञात करेंगे। तो हम क्या करते हैं, हमने एक इंटू एक अर्थात एक माइनस दो इंटू माइनस दो अर्थात प्लस चार, तीन इंटू तीन अर्थात प्लस नौ, और ये हमने पहला अवयव ज्ञात कर लिया, पहली पंक्ति का पहला अवयव। अब हम पहली पंक्ति का जो जो दूसरा अवयव है वो देखते हैं। एक इंटू दो अर्थात दो माइनस दो इंटू तीन, तो ये माइनस छः हो गया, और तीन इंटू माइनस एक अर्थात माइनस तीन। फिर हमने पहली पंक्ति के ही जो तीसरे पहली पंक्ति के अवयवों को दूसरे आव्यूह के तीसरे स्तंभ के संगत अवयवों से गुणा किया, तो एक इंटू माइनस तीन अर्थात माइनस तीन, माइनस दो इंटू एक अर्थात माइनस दो, और तीन इंटू दो अर्थात प्लस छः। तो इस प्रकार हमने ए इंटू ए टी की पहली पंक्ति प्राप्त कर ली। अब हम दूसरी पंक्ति के अवयवों को देखते हैं। दो तीन माइनस एक, इसे हम पहले स्तंभ के पहले के संगत अवयवों से गुणा करते हैं। तो दो इंटू एक अर्थात दो तीन इंटू माइनस दो अर्थात माइनस छः, माइनस एक इंटू तीन अर्थात माइनस तीन। यह हमारा दूसरी पंक्ति का पहला अवयव हो गया। पुनः हम दो तीन माइनस एक को दूसरे स्तंभ के संगत अवयवों से गुणा करें तो दो इंटू दो अर्थात चार, तीन इंटू तीन अर्थात प्लस का नौ, माइनस एक इंटू माइनस एक अर्थात प्लस का एक। इसी प्रकार दो इंटू माइनस तीन माइनस छः हो गया, तीन इंटू एक अर्थात प्लस का तीन, माइनस एक इंटू दो अर्थात माइनस दो। तीसरी पंक्ति को देखते हैं। पहले स्तंभ के संगत अवयवों से गुणा करने से हमें प्राप्त होता है माइनस तीन माइनस दो प्लस छः। दूसरा अवयव तीसरी पंक्ति का मिलेगा माइनस छः प्लस तीन माइनस दो और तीसरा अवयव हम प्राप्त करते हैं इसी प्रकार नौ प्लस एक प्लस चार। अब हम इसे कैलकुलेट करते हैं। तो कैलकुलेट करने से हमने क्या प्राप्त किया? कैलकुलेट करने से हमें मिलता है चौदह माइनस सात एक माइनस सात चौदह माइनस पाँच एक माइनस पाँच चौदह। तो इस प्रकार हमने दिए गए दिए गए समीकरण a माइनस दो आई बराबर एक आव्यूह से हमने पहले a को ज्ञात किया, आव्यूह a ज्ञात किया, आव्यूह a ज्ञात करके हमने ए टी ज्ञात किया, परिवर्त Matrix ज्ञात किया, जिसके लिए हमने आव्यूह ए के पंक्तियों को स्तंभों के रूप में बदल दिया और आव्यूह ए टी हमने ज्ञात करके ए इंटू ए टी ज्ञात किया, जो कि हमारा क्या है, आव्यूह है चौदह माइनस सात एक माइनस सात चौदह माइनस पाँच एक माइनस पाँच चौदह।